जमु श्रीनगर नाशनल हाइवे को यातयाद सेवाओं को रख रखाब के चलते फिलाल के लिए स्तागित कर दिया गया है आपको बता दें कि 86 किलो मेटर लंबा मुगल रोड भी बंद रहेगा ऑफिशल्स के अनुसाद नाशनल हाइवे की रिपेरियंग का कारे चल रहा है जिसके चलते आज से जमु श्रीनगर यातयाद को बंद कर दिया गया है जमु कुश्मीर में करोना का फिर बड़ा प्रको 30% तक गट के परियाटक करोना की दूसरी लहर ने परदेश में परियाटन पर असर डालना शुरू कर दिया है पिछले एक महीने में ही सडक मार्क से परदेश में आने वाले प्रटकों की संख्या में 30% तक गिरावट आ गई है रोजाना लखनपूर कॉरिडॉर पर 7-8,000 लोगों की करोना जांच की जा रही थी पर अब वहीं या अंकड़ा घिर कर 4-5,000 तक सिमित हो गया है जमू में मैटेडोर और अन्नी यातरी वाहन सडकों से गायप मैटेडोर चालकों ने की हर्तार शहर में आज से नहीं चलेंगी मैटेडोर बस पी अंतर जिला प्रूट्स पर बंद रहेंगे एस्सोसेशन ने की 50 फिजिती कराय बढ़ाने की मांग राहूल का पीम मोधी पर अटैक बोले करोना के लिए बनाई नोट बंदी जैसी रन नीती राहूल गांदी ने ट्यूट कर कहा कि केंदर सरकार की वेक्सिंग रन नीती नोट बंदी से कम नहीं आमजन लाइनों में लगेंगे दन स्वास्त वैचान का नुकसान जेलेंगे और अंत में सिर्फ कुछ द्योपतियों का फाइदा होगा सीरम इंस्ट्यूट ओफ इंडिया ने कोविड-19 की वेक्सिंग कोविशील्ड के दाम चारी कर दिया है महरास्ट्र में पिछले 24 गंटे में 28,000 से ज्यादा मामले सामने आए है स्तिधी को देखते हुए राज्य में संपूर्ण लॉक्डॉन की आशंका जटाई जा रही है लेकिन सूत्रों से मिली जानकारी के हिसाब से महरास्ट्र में पाबंदिया मढाई जा सकती है बीट बाड़ वाले इलाकों में और सक्ती बर्थने जाने की संबावना है इसके इलावा बेवज़ा गर से बाहर निकलने वालों पर जुर्माना की लिभाया जा सकता है बदरवा में पीड़ी डिपार्टमेंट से परिशान लोग रोश में अतिरिक्त जिला बदरवा के कई शेत्रों में रमजान के पवित्र महीने के दोरान लोगों को बिजली की कटोती का सामना करना पड़ रहा है नासिके हस्पताल में बड़ा हाथसा ऑक्सिजन लीक होने की वज़ा से 11 मरीजों की मौत करोना मामारी के दोर में महरास्ट्रा के नासिक में एक बड़ा हाथसा हुआ है पतादे की महरास्ट्रा के नासिक में सित जाकिर हुसेन हस्पताल में ऑक्सिजन टैंक लीक होने से 11 मरीजों की मौत हो गई है जिस दोरान ऑक्सिजन लीक हुआ उस समय हस्पताल में 25 मरीज वेंटिलेटर पे थे इन मेंसे कई मरीजों की हाला गंबीर बनी हुई है करोना की दूसरी लहर का कहर जारी है कहीं मंतरी इस वाइरस की चपेट में आचुके हैं अब वही केंद्र शिक्षा मंतरी रमेश पोक्रियाल भी करोना संक्रमित है पूरे देशबर में मादुरगा के नवरातरी के नव दिन के पूजन के बाद आज राम नम्मी पर किया गया साक्पी सर्चन